आईपेल 2022 का 38 मैच चिन्नेई सुपर किंग्स और पंजाब किंग्स के बीच खिला गया इस मुकाबले में पंजाब की टीम ने ओल्डाउंडर किलाडी रिसी दाउन को भी प्लेइंग लियाउन में मौका दिया रिसी दाउन को कप्तान में के गरुवाल ने चिन्नेई की पारी का पाच होवर कराया इस दोरान उनके चहरे पर एक चीज़ को देख सब हहरान रह गए दरसल रिसी दाउन ने गेंबाजी के दोरान अपने चहरे पर सेब्टी सील्ड लगाया हुआ था बता दे सेब्टी सील्ड का इस्तमाल अपने चहरे को बचाने के लिए क्या जाता है दरसल रिसी दाउन अपने फॉलो थूरू में बल्लेबाज के काफी आगे चले जाते हैं और आजकल कभी कभी बल्लेबाज गेट को काफी तेस्ट से गेंबाज की तरफ खेल देते हैं ऐसे में बल्लेबाज की तेस्ट सोट से बचने के लिए ही रिसी दाउन ने सेब्टी सील्ड का सारा लिया था बता दे कि कई अमपैर भी बल्लेवाजों की तेज सोट से बसने के लिए सेफटी शील का सारा लेते हैं दोस्तों हमें कमेंट करके बताए कि क्या हर गेंद बाच को किर्किट में सेफटी शील का इस्तमाल करना चाहिए या नहीं अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो हमारे इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें किर्किट से जुड़ी ताज अपडेट के लिए हमारे चैनल को सबस्क्राइब भी कर ले